जिन घरों में सुबह सूर्ज निकलने से पहले घर में ही अपने पीरो मुर्षद के नाम का चिराग जा उनके नाम का कोई धूप बती अगर बती जलाई जाती है सूर्ज निकलने से पहले अपने पीरो मुर्षद की बंदगी की जाती है नाम सिम्रन किया जाता है उन घरों में पीर बाबा पैसे की जा किसी और चीज की कोई तंगी कोई कमी नहीं आने देते जिन घरों में सूर्ज निकलने से पहले ही पूरा परवार उठ जाता है और उठकर बाब भजू होकर अपने पीरो मुर्षद का उस परमातमा का नाम लेते हैं और जो उन्होंने अपनी जिन्दगी में कोई गलती गुना किया है उसकी माफी मांगते हैं और अमरत बेले परमातमा की दरगा में हाजर होकर उनसे कुछ भी मांगते हैं उनको अल्ला की दरगा से कभी भी नाम मैयूस नहीं होना परता उनकी खाली जोली हमेशा भर कर ही आती है इसलिए पूरे परबार को सूरे निकलने से पहले ही उठ जाना चाहिए और बाब बजू होकर अपनी गलतियों की माफी मांग कर अल्ला की किचारी से कुछ भी मांग लो अमरित बेले सूर्ज निकलने से पहले बै आपकी जोली में जल्दी ही पढ़ जाएगा चाहे पैसा हो चाहे और कोई किसी भी तरह की आपको गर्ज है बै पूरी कर दी जाएगी और उसके साथ साथ जिन घरों में सुबे की पहली डोटी पक्षियों के लिए जानबरों के लिए निकाली जाती है उन घरों में भी गुर्बत कभी नहीं आ सकती उन घरों में भी पैसा बे शुमार पीर बाबा के रहमों करम से आ जाता है जिन घरों में पहली डोटी पक्षियों के लिए जानबरों के लिए निकाली जाती है दर्बेशों के लिए निकाली जाती है इसलिए आप भी अपने घर में ये नियम बना लें कि सुबे की पहली रोटी जो आपके तबे की है और दूसरी पाक्षियों के लिए जानबरों के लिए दर्बेशों के लिए निकालें अपने पीरो मुर्षद के नाम पर दान करें उस रोटी का तो दिनों में ही आपको पता चल जाएगा कि इस काम से उनको क्या फाइदा हुआ है कैसे उनके बिगड़े हुए काम बनने शुरू हो गए है एक बात आप जिन्दगी में हमेशा याद रखना जब भी कभी आपके दरवाजे पर कोई फकीर आए कोई अल्ला के नाम पर आप से मांगें तो आपकी जितनी भी शमता है उतना जरूर दें ज्यादा नहीं तो थोड़ा जरूर दें खुशी खुशी दें कोई भी आपके दरव से भूका प्यासा बापिस नहीं जाना चाहिए ऐसे घरों में जो काम किये जाते हैं जिन घरों में ये काम किये जाते हैं उन घरों में पीर बाबा का बास भी हमेशा रहता है खुद पीर बाबा हाजर नाजे रहते हैं और उन घरों पर पैसे की बारिश हो जाती है उन घरों में किसी चीज की कोई तंगी परिशानी कभी नहीं रहती